आदाब Goenkans, उर्दू क्लास में आप सबका खुश आमदीद हो। प्यारे बच्चों, आप सबने पता है हमारा मौजू है मेराज उर्दू ग्रामर से। मौजू का नाम है हरफ। आज का काम है किताबी मश्क, जो कि सफ़ा नंबर 41 और 42 पे आपको मिलेगा। तारीख है 2 नवंबर 2021। आए हम आपको बता दें आज का काम आपने किस तरह से कलमबंद करने की कोशिश करनी है। ये काम आप अपनी उर्दू ग्रामर किताब पर साफ साफ लिखने के बाद ज़हनशीन भी करेंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें फिर से एक मर्तबा कि हरफ किसे कहते हैं और क्या होता है। वो कलमा या लफ्ज़ जो ना इस्म हो ना फ़ैल, बल्कि इन दोनों को मिलाने के लिए इस्तेमाल हो, हरफ कहलाता है। यानी दो इस्मों और फ़ैलों को मिलाने और जोड़ने का काम देते हैं। हरफ वो छोटे छोटे हरूफ हैं जो जुमलों के दरमियान इस्तेमाल होते हैं। ये खुद कोई माने नहीं रखते, लेकिन इनका इस्तेमाल जुमलों को मुकम्मल और बामानी बना देता है। आए हम आज की मश्क कर लेते हैं। सवाल की ओर बढ़ेंगे। मुनासिब हरूफ से खाली जगहों को पुर कीजिए। सबसे पहले आप अपनी किताब खोल लीजिए और देखिए आज की मश्क जो है किस तरह से हमने खाली जगहों में मुनासिब हरूफ लिखनी है और इनको मुकम्मल बनाने की कोशिश करेंगे। आए पहला जुमला हम पढ़ेंगे। इस जुमले में आपको आखिर में तीन हरफ नज़र आ रहे हैं, का, की, के, और इन्हीं में से आपने मुनासिब हर्फ चुन लेना है ताकि जुमला मुकम्मल और बामानी बने। पहला जुमला है बकरी डैश कान लंबे होते हैं, यानी इस डैश में हमने कौन सा मुनासिब हर्फ लिखा? के। का, की, के, इन तीनों में से हमने के को चुन लिया तो इससे ये जुमला मुकम्मल और बामानी बन गया। दूसरा जुमला है जानवरों के बदन पर बाल होते हैं। इनमें से थे से, पर, मैं। इन तीनों में से हमने पर का इस्तेमाल किया ताकि ये जुमला मुकम्मल और बामानी बने। तीसरा जुमला है अकबर का बाई मोटा है। इसमें है का, के, की। हमने का का इस्तेमाल किया ताकि ये जुमला मुकम्मल और बामानी बने। चौथा जुमला है बर्तन में पानी है। इसमें का, पर, मैं, इन तीनों में हमने मैं का इस्तेमाल किया इस जुमले में ताकि ये जुमला बामानी और मुकम्मल बन जाए। अगला जुमला है चांद आसमान में चमक रहा है। से, पर, मैं, इन तीनों में से हमने मैं का इस्तेमाल किया ताकि ये जुमला भी मुकम्मल और बामानी बन जाए। अगला जुमला है तारा उसकी बहन है। का, की, के, यानी हमने की का इस्तेमाल किया इस जुमले में, ये जुमला भी मुकम्मल और बामानी बन गया। अगला जुमला है कुत्ते को मत मारो। का, से, को, यानी हमने को का इस्तेमाल किया इस जुमले में ताकि ये जुमला भी मुकम्मल और बामानी बन जाए।
इस किताब का मालिक कौन है? की, का, को। हमने इन तीन हरफ में का का इस्तेमाल किया इस जुमले में ताकि ये जुमला भी मुकम्मल और बामाने बने। अगला जुमला है घोड़ा मैदान में है। का, मैं, को। हमने इन तीन हरफ में एक चुन लिया, वो है मैं, ताकि ये जुमला भी मुकम्मल और बामाने बन जाए। अगला जुमला है ये राशिद की किताब है। को, के, की। इन तीन हरफ में हमने की का इस्तेमाल किया ताकि ये जुमला मुकम्मल और बामाने बने। इस तरह से आपने मुनासिब तौर पर हरफ का इस्तेमाल करने की कोशिश करनी है अपने अपनी किताबों में और साथ साथ में इनको ज़हनशीन भी कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।